नमस्कार, ये देख लीजिए वर्ग फीट से डिसमिल में, डिसमिल से काठा में बदलना जानेंगे। पूरा वीडियो देखिए देखिए 200 वर्ग फीट, 1500 वर्ग फीट, 2500 वर्ग फीट और 1000 वर्ग फीट को हम लोग कन्वर्ट करेंगे। ये वर्ग फीट है और इससे डिसमिल में बदलने के लिए एक डिसमिल लिख लीजिए, एक डिसमिल, एक डिसमिल बराबर चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फीट वर्ग फीट होता है। और एक काठा, एक काठा बराबर तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच वर्ग फीट होता है। ये देख लीजिए इस तरह से। अब एक काठा में कितना डिसमिल, इसे जानने के लिए तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच बटे चार सौ पैंतीस दशमलव छः बराबर तीन दशमलव एक दो पाँच डिसमिल। एक काठा में इतना डिसमिल होता है, लगभग तीन डिसमिल। ये देख लीजिए। अब 200 वर्ग फीट में कितना डिसमिल, इसे जानने के लिए 200 बटे चार सौ पैंतीस दशमलव छः बराबर जीरो दशमलव फोर फाइव नाइन इतना डिसमिल होगा। ये देख लीजिए। और कितना काठा, इसे जानने के लिए इसमें जो है ये तीन दशमलव एक दो पाँच से भाग कर दीजिए। इसको इस तरह से करेंगे तो आंसर आता है ये जीरो दशमलव एक चार छः काठा होगा। दो सौ वर्ग फीट बराबर इतना काठा, दो सौ वर्ग फीट बराबर इतना काठा होगा। इस तरह से आसानी से बदल सकते हैं। और नेक्स्ट देखिए अगला, अगला एक हज़ार वर्ग फीट का देख लीजिए। एक हज़ार बटे डिसमिल में इसको बदल लीजिए, एक हज़ार वर्ग फीट का चार सौ पैंतीस दशमलव छः बराबर ये दो दशमलव दो नौ पाँच डिसमिल होगा, इतना डिसमिल। ये देख लीजिए। और एक हज़ार वर्ग फीट में कितना काठा, इसे जानने के लिए दो दशमलव दो नौ पाँच, इसी को लिख लीजिए, बटे तीन दशमलव एक दो पाँच बराबर ये जीरो दशमलव सेवन थ्री फोर काठा होगा। एक हज़ार वर्ग फीट में जीरो दशमलव सेवन थ्री फोर काठा होता है, इतना। इस तरह से अब पच्चीस सौ वर्ग फीट में कितना डिसमिल, पच्चीस सौ दो हज़ार पाँच सौ बटे चार सौ पैंतीस दशमलव छः बराबर पाँच दशमलव सात तीन नौ डिसमिल, इतना डिसमिल। ये देख लीजिए। अब ये कितना काठा, इसे जानने के लिए तीन दशमलव एक दो पाँच से भाग कर दीजिए तो बराबर भाग कर कर देख लीजिए एक दशमलव एट थ्री सिक्स काठा। लिख लीजिए पच्चीस सौ स्क्वायर फीट बराबर एक दशमलव आठ तीन छः काठा होता है। और पंद्रह सौ वर्ग फीट का भी देख लीजिए, पंद्रह सौ वर्ग फीट ये कितना डिसमिल, इसको देख लीजिए चार सौ पैंतीस दशमलव छः बराबर तीन दशमलव फोर फोर थ्री डिसमिल। पंद्रह सौ वर्ग फीट में यदि मकान बनाते हैं तो इतना डिसमिल होगा, ये तीन दशमलव चार चार थ्री डिसमिल। और कितना काठा, इसे जानने के लिए तीन दशमलव एक दो पाँच से भाग कर दीजिए बराबर एक दशमलव एक, एक दशमलव एक काठा होगा, इतना लगभग एक काठा मान के चलिए। इस तरह से आसानी से बदल सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।